Hello and welcome my dear student, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है भाई हमारी इस क्लास में, जिसमें हम लोग कर रहे हैं भाई chapter directing, directing in management, है ना, डायरेक्टिंग इन मूवी नहीं बेटा, डायरेक्टिंग इन मैनेजमेंट। अब बात करते हैं बेटा ये डायरेक्टिंग होती क्या है, हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। उसके अलावा लास्ट क्लास हम लोग डिस्कस कर चुके थे भाई किस चीज़ के बारे में हम डिस्कस कर चुके थे। एक छोटा सा और वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक था हमारे पास, जो था आपके पास लीडरशिप। और आज हम डायरेक्टिंग की पार्ट नंबर सेकंड लेकर आए हैं, जिसमें हम लोग स्टडी करेंगे भाई डायरेक्टिंग का एक नया एलिमेंट जिसका नाम क्या है भाई, COMMUNICATION। तो बिल्कुल ध्यान से इस COMMUNICATION को समझना, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम के अंदर आएगा। पहली थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि सर इस चैप्टर के यानी कि COMMUNICATION वाले टॉपिक में से क्या-क्या इंपॉर्टेंट पार्ट है और क्या-क्या आने वाला है। देखो भाई, COMMUNICATION में हमें याद करना है COMMUNICATION का मीनिंग, COMMUNICATION के एलिमेंट्स, क्या-क्या चीजें इसमें यूज की जाती हैं। उसके अलावा टाइप्स ऑफ COMMUNICATION, कितनी तरह का COMMUNICATION हो सकता है एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। और लास्ट हम इसमें पढ़ेंगे भाई COMMUNICATION के बैरियर्स, क्या-क्या बाधाएँ होती हैं आपके COMMUNICATION में, यानी कि मीनिंग पढ़ने वाले हैं, मीनिंग के साथ-साथ COMMUNICATION के एलिमेंट्स पढ़ने वाले हैं, एलिमेंट के साथ-साथ इसके टाइप्स पढ़ने वाले हैं और COMMUNICATION में जो बैरियर्स हैं उन्हें पढ़ने वाले हैं। क्लास लगभग 20 मिनट की होगी, आपको 20 मिनट बहुत ध्यान से क्लास को समझना है। और मैं हमेशा की तरह बोलूंगा, आप 20 मिनट दे देना बेटा इस क्लास को, 100% COMMUNICATION आपको टोटली लर्न हो जाएगा। उसके अलावा कुछ भी इस चैप्टर के अंदर यानी कि इस पार्ट में नहीं बचेगा। तो फर्स्ट पार्ट लीडरशिप, जिन्होंने नहीं देखी है वो वीडियो नंबर फर्स्ट देख सकते हैं, और सेकंड पार्ट COMMUNICATION। अब सबसे पहले टॉपिक पर लौट कर आते हैं बेटा। हमारा टॉपिक क्या है भाई, COMMUNICATION। COMMUNICATION के अंदर सबसे पहले आते हैं मीनिंग ऑफ COMMUNICATION। COMMUNICATION का मीनिंग क्या होता है? अगर मैं सिंपली वाई बोलूं बेटा तो COMMUNICATION का मीनिंग होता है एक सेंडर के थ्रू रिसीवर को इंफॉर्मेशन का transfer, transfer of information, transfer of information from sender, from sender to receiver is called COMMUNICATION। Clear है बेटा? COMMUNICATION क्या है? Transfer of information. मैंने अपनी बात आपको बताई, मैंने अपनी बात आपको बताई, which is called COMMUNICATION। हम जो ब-, कर रहे हैं बेटा यहाँ पर, ये भी क्या है एक तरह का COMMUNICATION। मैं आपको कुछ बातें आपको समझा रहा हूं, यानी कि मैं कौन हूं भाई, सेंडर, आप कौन हो इस COMMUNICATION के अंदर, रिसीवर, और मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूं बेटा, एक टॉपिक। ठीक है भाई। तो COMMUNICATION क्या होता है? COMMUNICATION मीन्स होता है transfer of information from sender to buyer, from sender to buyer, sorry बेटा, सेंडर टू रिसीवर, ठीक है भाई। सेंडर से रिसीवर तक इंफॉर्मेशन पहुंचाना ही क्या कहलाता है भाई, हमारे पास COMMUNICATION कहलाता है। कोई भी आपसे पूछ ले कि what is COMMUNICATION, कोई बड़ी सी डेफिनेशन पर नहीं जाना, किसी और डेफिनेशन पर नहीं जाना, सिंपल सी एक डेफिनेशन बतानी है कि transfer of information, transfer of information from sender to buyer is called COMMUNICATION, is called COMMUNICATION. हम कम्युनिकेट तो कर रहे हैं भाई, ठीक है भाई। तो ये तो रही आपके पास COMMUNICATION की डेफिनेशन। अब हम आते हैं बेटा COMMUNICATION की डेफिनेशन के बाद टाइप्स ऑफ COMMUNICATION पर। किस पर आते हैं बेटा? टाइप्स ऑफ COMMUNICATION. अभी हम समझेंगे। मैं आपको हमेशा एक बात ध्यान से सुनना बेटा, मैं सिर्फ आपको पढ़ाता नहीं हूं, साथ साथ मैं आपको नोट्स भी देता हूं। आप वीडियो को पॉज करके इसकी बेटा क्या कर सकते हो, फोटो क्लिक कर सकते हो और इसके नोट्स भी प्रिपेयर कर सकते हो। ऐसा नहीं है सिर्फ आया पढ़ाया और चला गया। आपको पढ़ाने से पहले बेटा मैं टोटली नोट्स प्रिपेयर करता हूं, पूरी पीडीएफ बनाता हूं, ईजीएस लैंग्वेज का यूज करता हूं ताकि आप उसे समझ सको। तो पर आपकी जिम्मेदारी क्या है भाई कि हर एक टॉपिक की आप फोटो क्लिक कर लो, फोटो क्लिक कर लो, आपके पास क्या आ जाएगी भाई, उसके नोट्स आ जाएँगे। फिर आप उसे क्या करो, अपने कॉपी पर उतार लो, आपके नोट्स कंप्लीट हो जाएँगे। इतना तो आपको करना पड़ेगा ना भाई, मैं घर आकर नोट्स तो आपको दे नहीं पाऊँगा। लेकिन एक बार फिर से बताता हूँ भाई कि जितने भी नोट्स हैं वेरी इंपॉर्टेंट है, जो भी मैं यहाँ पर भेजता हूँ बेटा स्क्रीन पर आपको दिखाता हूँ, उन्हें आपको फोटो क्लिक करके हाथ में बेटा हाथों हाथ आपने कॉपी के अंदर उतार लेना चाहिए भाई, तभी आपके नोट्स प्रिपेयर होंगे। और मैंने कहा हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नोट्स और ईजीएस्ट लैंग्वेज में बेटा मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ। चलो जी आते हैं अपने टॉपिक पर। मैंने कहा भाई दो तरह से हमारे पास COMMUNICATION होता है, एक को हम बोलते हैं भाई फॉर्मल COMMUNICATION और एक को हम बोलते हैं भाई इनफॉर्मल COMMUNICATION। एक फॉर्मल और एक इनफॉर्मल। अब ये फॉर्मल और इनफॉर्मल COMMUNICATION क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग समझेंगे। देखो भाई फॉर्मल COMMUNICATION का मीनिंग होता है कि जब मैं किसी ऑफिशियल इंफॉर्मेशन को, ऑफिशियल इंफॉर्मेशन को किसी दूसरे पर्सन को पहुंचाता हूं तो नॉर्मली वो एक तरह का क्या होता है, फॉर्मल COMMUNICATION होता है। जैसे बात करते हैं, देखो बेटा एक बहुत सिंपल सा समझना, नॉर्मली क्या हुआ बेटा, एक क्या हुआ भाई, दो एम्प्लॉय आपस में खड़े हैं और बातचीत कर रहे हैं। उसने बताया भाई आज तू खाने में क्या लेकर आया है। दूसरे एम्प्लॉय ने कहा मैं तो पराठे लेकर आया हूँ, तू क्या लेकर आया। उसने कहा भाई मैं लेकर आया हूँ आज पाव भाजी। दोनों एम्प्लॉय खड़े हुए आपस में बात कर रहे थे। पहले बताओ क्या ये COMMUNICATION है कि नहीं है, क्या ये COMMUNICATION ऑर्गेनाइजेशन में हो रहा है क्या ऑर्गेनाइजेशन के बाहर हो रहा है। भाई दो एम्प्लॉय फैक्ट्री में खड़े हुए हैं, एक ने कहा भाई मैं तो खाने में चूहा लेकर आया हूँ, दूसरे ने कहा भाई मैं खाने में बिल्ली लेकर आया हूँ, ऐसा ना हो कि मेरी बिल्ली तेरे खाने के चूहे को खा जाए।
बातचीत हो रही है बेटा। क्या हो रही है भाई? ये बातचीत, एक दूसरे से इंफॉर्मेशन ट्रांसफर हो रही है, यानी COMMUNICATION है। बट क्या ये COMMUNICATION, इसे क्या बोलेंगे? इसे बोलेंगे बेटा इनफॉर्मल COMMUNICATION। क्या बोलेंगे भाई? इनफॉर्मल COMMUNICATION। इसका कोई विशेष उद्देश्य नहीं है भाई, इसका कोई ऑर्गेनाइजेशनल पर्पस नहीं है, यानी कि ऐसा COMMUNICATION जो किसी ऑर्गेनाइजेशनल पर्पस से ना किया जाए, या ऐसा COMMUNICATION बेटा जिसमें नॉर्मली कुछ ऑर्गेनाइजेशन की जो इंफॉर्मेशन है वो ट्रांसफर ना की जाए। आप सिर्फ किस पर्पस से करो, आप अपने पब्लिक रिलेशन के चलते, समाज के चलते अगर आप आपस में बातचीत करते हो तो उस तरह के COMMUNICATION को हम क्या बोलेंगे भाई कि ये इनफॉर्मल COMMUNICATION है। कैसा बेटा ये? इनफॉर्मल COMMUNICATION। अब फॉर्मल COMMUNICATION क्या बेटा, जहाँ पर हम क्या करते हैं भाई, ऑर्गेनाइजेशन इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर करते हैं, और उसके अलावा इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करने का एक स्ट्रक्चर होता है। स्ट्रक्चर मीन्स जो सुपीरियर है वो अपने सबऑर्डिनेट को इंफॉर्मेशन देगा, सबऑर्डिनेट अपने सबऑर्डिनेट को इंफॉर्मेशन देंगे। तो इस तरह से जब इंफॉर्मेशन ट्रांसफर हो रही है, इसे हम बोलता हूँ कि ये फॉर्मल इंफॉर्मेशन ट्रांसफर हो रही है, यानी कि फॉर्मल COMMUNICATION है। एक सुपीरियर ने अपने सबऑर्डिनेट को कुछ इंफॉर्मेशन ट्रांसफर की, ठीक है भाई, ये क्या कहलाया? फॉर्मल COMMUNICATION। अब दो सुपीरियर आपस में बैठकर मजाक कर रहे थे, इंफॉर्मेशन ट्रांसफर कर रहे थे, वो कैसा रहा? इनफॉर्मल COMMUNICATION। आप सिंपल सा समझ लो बेटा, फॉर्मल का मीनिंग क्या हुआ बेटा, जब आप ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ऑर्गेनाइजेशनल गोल को अचीव करने के लिए एक विशेष पैटर्न में कुछ इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर करते हो, उसे हम बोलते हैं फॉर्मल इंफॉर्मेशन। और जब आप किसी सामाजिक या आप अपने सोशल ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए कुछ इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करते हो एक दूसरे से, उसे हम बोलते हैं इनफॉर्मल COMMUNICATION। एक बार देखो डेफिनेशन पर जाएँगे दोनों की, तब आप थोड़ा सा बेटा शायद समझ जाओ फॉर्मल COMMUNICATION। इसमें देखो क्या क्या पॉइंट्स लिखे हैं। Official COMMUNICATION followed the chain of command. इसमें एक ऑफिशियल COMMUNICATION होता है और चेन ऑफ कमांड को फॉलो करता है। चेन ऑफ कमांड में ऐसा आपको क्या बताया कि टॉप वाला अपने सबऑर्डिनेट को बात बताएगा, सबऑर्डिनेट अपने सबऑर्डिनेट को बताएगा बेटा। तो इसमें एक चेन ऑफ COMMUNICATION होता है, किसमें बेटा? फॉर्मल में। बोल रखा है it concern with official matter. ये जो फॉर्मल COMMUNICATION होती है ऑफिशियल मैटर के लिए होती है। उसके अलावा मे बी रिटर्न, ये रिटर्न भी हो सकती है, ऑरल भी हो सकती है, लेकिन generally recorded and filed. Next direction क्या हो सकता है इसका? वर्टिकल हो सकता है, डाउनवर्ड हो सकता है, अपवर्ड हो सकता है। ठीक है भाई, आपको उसे डाउनवर्ड अपवर्ड कैसे, यानी कि हो सकता है बेटा जो सुपीरियर है, जो सुपीरियर है वो अपने सबऑर्डिनेट को कुछ इंफॉर्मेशन ट्रांसफर कर रहा हो, तो डाउनवर्ड हो गया। और जो आपके पास कौन है बेटा, सबऑर्डिनेट है, उसके पास कुछ इंफॉर्मेशन है, उसने सामान बना लिया है, वो कह रहा है भैया हमारा काम कंप्लीट हो चुका है, वो अपने सुपीरियर को बता रहा है कि हमने काम कंप्लीट कर लिया विद इन टाइम। तो ये जो इन्फॉर्मेशन हुई बेटा कैसे हुई है, डाउनवर्ड से ऊपर की ओर गया, यानी कि अपवर्ड इंफॉर्मेशन हो सकती है। यानी कि जो फॉर्मल वाला है वो अपवर्ड भी हो सकता है, डाउनवर्ड भी हो सकता है, वर्टिकल भी हो सकता है। ठीक है भाई, उसके अलावा अगर बात करें बेटा किसकी, इनफॉर्मल COMMUNICATION की, तो बता रखा मे बी वर्क रिलेटेड और अदर मैटर। हो सकता है ये जो इनफॉर्मल है वर्क से रिलेटेड बात भी कर सकते हो, अदर बात भी कर सकते हो। Arise out of social interaction, किस वजह से ये एराइज होता है बेटा, सोशल इंटरेक्शन, यानी कि आप समाज में जब रहते हो, एक दूसरे के साथ खड़े होंगे, बातें करोगे, तो कुछ ना कुछ तो बातें होंगी, ठीक है। Origin and direction of flow is not easily located, कहाँ से बात स्टार्ट हुई, क्या डायरेक्शन था, कौन किसे बता रहा भैया आप बता नहीं सकते हो। दस लड़कियों को बैठा दो, उनके बाद पूछो भाई ये टॉपिक स्टार्ट किया किसने था, आपको पता नहीं लगेगा कि टॉपिक स्टार्ट करने वाली कौन सी गर्ल्स थी, या किसने टॉपिक स्टार्ट किया, किसने खत्म किया, कहाँ से स्टार्ट हुआ, कैसे फ्लो हो रहा है, कौन किसे बता रहा है, कुछ पता नहीं चलता बेटा। ये कैसा COMMUNICATION है बेटा, इनफॉर्मल COMMUNICATION। बोल रखा है कट अक्रॉस स्केलर चेन, इसमें कोई स्केलर चेन नहीं तो सब कुछ काट कर निकलता रहता है बेटा, यानी कोई किसी से बात कर लेता है, ठीक है भाई। और स्प्रेड मीन्स फैलाता है ये, humours is possible as it is, ठीक है बेटा, यानी कि जो आपके पास इनफॉर्मल COMMUNICATION होता है ये ह्यूमर्स भी फैलाता है। एक ने कहा भैया सैलरी बढ़ने वाली है, फिर एक दूसरे से, दूसरा तीसरे से, तीसरा चौथे से बेटा, तो इस तरह से बेटा क्या होगा, ये फैलता चला जाएगा। तो इससे क्या होता है बेटा, ह्यूमर्स फैलता है, किससे, इनफॉर्मल COMMUNICATION से। अब उसके बाद थोड़ा सा आगे आते हैं बेटा, एलिमेंट्स ऑफ COMMUNICATION। COMMUNICATION के एलिमेंट्स क्या क्या हैं, यानी COMMUNICATION में क्या क्या चीज़ें शामिल होती हैं। एक होता है बेटा सेंडर, सबको पता है सेंडर का मीनिंग क्या होता है, यानी कि जो पर्सन इंफॉर्मेशन को सेंड करेगा उसे हम बोलते हैं सेंडर। एक होता है मैसेज, मैसेज मीन्स जो आइडिया है, जो बात आप पहुँचाने वाले हो वो मैसेज कहलाएगा। यानी कि मैं अगर इंफॉर्मेशन भेजता हूँ तो मैं कौन हूँ, सेंडर, और मेरा मैसेज क्या है जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो क्या है बेटा, मेरा मैसेज। एनकोडिंग, एनकोडिंग का मतलब होता है इंफॉर्मेशन को किसी एक चीज में, एक माध्यम के अंदर बेटा आप तक पहुंचाना, वही कराता है उसका क्या बेटा, एनकोडिंग। एनकोडिंग कैसे, सपोज करो बेटा मैंने एक पेपर के ऊपर अपनी इंफॉर्मेशन लिख दी, तो मैंने क्या किया, उस पेपर पर अपनी इंफॉर्मेशन को एनकोड कर दिया। आप जाओगे उसे पढ़ोगे, आप क्या करोगे बेटा, डिकोड करोगे। मैंने अपनी इंफॉर्मेशन को क्या किया बेटा, एक सीडी के अंदर रिकॉर्ड कर दिया, तो मैंने एनकोड किया बेटा, अपनी इंफॉर्मेशन को उस चीज़ के अंदर लिख दिया बेटा। और डिकोड का मतलब अब आप उससे मीनिंग निकाल लोगे, वो क्या कहलाएगा बेटा, डिकोडिंग। मैंने क्या किया, एक पेपर के ऊपर एक सिंबल बना दिया, ठीक है भाई, डरावना वाला, आपने उसे देखा, आप पहचान के भाई इसे देखकर डर लग रहा है, यानी कि ये डिकोडिंग हुआ। तो एनकोडिंग का मतलब होगा converting the message into COMMUNICATION symbols such as word और पिक्चर्स, यानी कि अपने इंफॉर्मेशन को किसी वर्ड और पिक्चर्स में क्या कर देना बेटा, कन्वर्ट करना। जो आप कम्युनिकेट करने वाले हो, जो आप कम्युनिकेट करने वाले हो उसे किसी पिक्चर्स में कन्वर्ट करना, किसी वर्ड में कन्वर्ट करना, किसी सिंबल में कन्वर्ट करना, क्या कराता है, एनकोडिंग।
मीडिया का मतलब होता है पाथ, जिसके थ्रू वो इंफॉर्मेशन जाएंगी। जैसे आप फोन के थ्रू इंफॉर्मेशन जा रही है, ठीक है बेटा। अभी कैसे जा रही है बेटा, अभी यूट्यूब क्या बेटा इसका मीडियम है। मीडियम मीन्स जिसके थ्रू हम COMMUNICATION करेंगे, जो एक माध्यम है हमारी COMMUNICATION का। तो हमारा COMMUNICATION का माध्यम कौन है बेटा, हमारा मीडिया कौन है, यूट्यूब। कौन है भाई, यूट्यूब बोल सकते हो, इंटरनेट बोल सकते हो, जिसके थ्रू मैं अपनी इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचा रहा हूं, ठीक है भाई। उसका डिकोडिंग, डिकोडिंग का मतलब क्या होता है, जो मैंने इंफॉर्मेशन किसी चीज पर एनकोड की थी, एक सिंबल बनाया था, आप उस सिंबल से क्या करो, उस इंफॉर्मेशन को निकालो, वो क्या कहलाएगा भाई, डिकोडिंग। बोला converting encode symbols of the sender, sender के जो सिंबल्स होते हैं एनकोड कर देना बेटा, डिकोडिंग कहलाती है। रिसीवर कौन है, जो इंफॉर्मेशन को रिसीव करेगा, ठीक है। फीडबैक क्या होता है बेटा, फीडबैक इंफॉर्मेशन रिसीव करने के बाद मैं बताऊंगा कि हाँ मुझे आपकी इंफॉर्मेशन पसंद आई, वो क्या कहलाएगा भाई उसका फीडबैक। इंफॉर्मेशन के बाद जैसे सपोज करो मैं आपसे क्या कहता हूँ कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप इस पर क्या करना, लाइक करना, कमेंट करना। तो लाइक और कमेंट जो आप करते हो बेटा वो क्या कहलाता है भाई, आपका फीडबैक कहलाता है। आप अपना फीडबैक जरूर दो, पसंद आया तो लाइक करो, ना पसंद आया तो डिसलाइक करो, पर करना मत, और साथ में क्या करो भाई, कमेंट भी करो। अब बारी आती है बैरियर्स ऑफ COMMUNICATION. कम्युनिकेशंस में कौन-कौन से बैरियर्स होते हैं, COMMUNICATION में क्या-क्या बाधाएं आती हैं। एक आपके पास सेमेट्रिक बैरियर्स, ठीक है भाई, सेमेट्रिक बैरियर्स। अब ये कौन से बैरियर्स होते हैं बेटा, ध्यान से समझना। बोल रखा है concern with the problem of obstruction in the process of encoding and decoding of message into two words और इंप्रेशन। यानी कि सेमेट्रिक बैरियर्स का मतलब होता है जब आप अपनी इंफॉर्मेशन दूसरे तक पहुंचाते हो, उस बीच जो आपने एनकोड किया है या उसने डिकोड किया है उसमें जो प्रॉब्लम्स होगी बेटा वो क्या कहलाती है, सेमेट्रिक बैरियर्स। जैसे मैंने आपको एक कागज पर कुछ इंफॉर्मेशन लिखकर भेज दी और उल्टी पुल्टी राइटिंग में लिखकर भेज दी, मैंने एनकोड ऐसे किया, आप डिकोड ही नहीं कर पाओगे, है ना। जो डॉक्टर है बेटा वो जो लिख कर देते हैं बेटा, उनकी राइटिंग कैसी होती है बेटा, वो इस तरह से अपनी इन्फॉर्मेशन एनकोड करते हैं, दूसरा पर्सन डिकोड ही नहीं कर पाता। इसे हम क्या बोलेंगे भाई, सेमेट्रिक बैरियर्स थे बेटा। ये बोला रखा है बैडली एक्सप्रेस मैसेज, समटाइम बोला रखा आपके पास इंटेंडेड मैसेज में नोट भी कन्वेड, ये कन्वे हो ही नहीं पाएगा बेटा। वर्ड विद डिफरेंट मीनिंग, ठीक है, कंफ्यूज the receiver. आपने बेटा कुछ डिफरेंट मीनिंग यूज कर लिए या आपने ऐसा वर्ड यूज किया दूसरे को उसका मीनिंग ही नहीं पता है, तो सोचो बेटा क्या इन्फॉर्मेशन हो पाएगी, ठीक है, नहीं हो पाएगी। फॉल्टी ट्रांसलेशन में ट्रांसफर रॉन्ग मैसेज, मैंने कुछ बातें लिखी, आपने उसका ट्रांसलेट किया लेकिन वो गलत था, तो क्या इन्फॉर्मेशन पूरी हो पाएगी? नहीं बेटा, ये भी क्या होगा, बैरियर्स। और कैसे बैरियर कहलाएगा बेटा, ट्रांसमेट, तो बेटा सेमेट्रिक बैरियर। तो सेमेट्रिक बैरियर का मतलब क्या होता है बेटा कि जब मैं इंफॉर्मेशन को एनकोड करता हूं और आप उसे डिकोड करते हो, इस प्रोसेस में मेरे से आप तक इंफॉर्मेशन नहीं पहुंच पा रही है। हो सकता है मैंने सही ढंग से ना लिखा हो, हो सकता है मैंने जो मीनिंग लिखा आप उसका दूसरा मीनिंग निकाल रहे हो, हो सकता है आप गलत ट्रांसफॉर्म कर रहे हो बेटा, ट्रांसमिशन कर रहे हो, और हो सकता है बेटा आपके पास क्या टेक्निकल जार्गन बेटा, बोला टेक्निकल में word may not be understood by the workers. आप कुछ टेक्निकल वर्ड यूज कर लो, जैसे हम बोलें बेटा रॉयल्टी, अब आपको तो नहीं पता रॉयल्टी क्या होती है, कुछ लोगों को नहीं पता, मैं कोई कॉपीराइट्स उन्हें तो नहीं पता टेक्निकल वर्ड्स हैं बेटा ये, मैं कोई पेटेंट्स आपको तो नहीं पता पेटेंट्स क्या चीज़ होती है। तो कहने का मतलब इसे बोलते हैं टेक्निकल जार्गन बेटा, मीनिंग कुछ आप टेक्निकल वर्ड्स का समूह का यूज कर लेते हो जिसकी वजह से जो मैसेज को रिसीव करने वाला है उस मैसेज को रिसीव भी नहीं कर पाता बेटा, उसका मीनिंग नहीं समझ पाता। उसमें क्या बोलते हैं बेटा सबको, सेमेट्रिक बैरियर्स। अब दूसरे हमारे पास क्या होते हैं भाई, अब हम आते हैं साइकोलॉजिकल और इमोशनल बैरियर्स पर। साइकोलॉजिकल और इमोशनल बैरियर, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है बेटा, एग्जाम में पूछा जाता है कि what is psychological और write the name of psychological barrier. इनके आपको नाम भी याद रखने हैं। पहला प्री मैच्योर इवैल्यूएशन। कभी-कभी क्या होता है बेटा, हम किसी पर्सन की बात सुनने से पहले ही उसका मीनिंग निकाल लेते हैं, कहते हैं बस मैं समझ गया। वो आता है आपसे कहता है कि मैं तुम्हें एक इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ, आप कहते हैं मैं तेरा चेहरा देख कर समझ गया तू क्या बताने वाला है। इसे हम क्या बोलते हैं बेटा, प्री मैच्योर इवैल्यूएशन। ऐसा होता है कि नहीं होता बेटा आपके लाइफ में? कभी-कभी कोई पर्सन आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देने वाला होता है, आप उसकी पूरी बात सुनने से पहले ही समझ जाते हो वो क्या कहने वाला है, बट कभी-कभी ऐसा होता है कि आप वो गलत समझ लेते हो। उसे हम बोलते हैं बेटा प्री मैच्योर इवैल्यूएशन, यानी कि judgement before listening leads to misunderstanding. बिना सुने जजमेंट ले लेना। कभी-कभी आप दूसरे की बात सुनते भी नहीं हो, समझ जाते हो कि शायद ये ये बोलेगा, उसे हम क्या बोलते हैं बेटा, प्री मैच्योर इवैल्यूएशन। ये भी एक बैरियर है, एक बाधा है बेटा आपके COMMUNICATION के अंदर। लैक ऑफ अटेंशन, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आप लैक ऑफ अटेंशन की वजह से इंफॉर्मेशन नहीं पहुंच पाती, मीनिंग आप सुन ही नहीं रहे बेटा दूसरे की बात, वो आपका आकर बता रहा है। जैसे टीचर आते हैं बेटा आपकी क्लास में, वो पढ़ते रहते हैं, बताते रहते हैं, इंग्लिश वाले सर आते हैं बेटा बहुत आराम के साथ पढ़ाते रहते हैं, अकाउंट्स वाले सर आते हैं बेटा आपको पढ़ाते रहते हैं, आप अपने में लगे पड़े हो, तो ये भी एक बैरियर रहा। तो इस बैरियर को क्या बोलेंगे बेटा, पहले बात तो साइकोलॉजिकल है, और दूसरा ये कैसा बेटा, लैक ऑफ अटेंशन, आप अटेंशन ही नहीं दे रहे हो बेटा, तो इन्फॉर्मेशन आप तक कहाँ पहुंचेगी, ठीक है। Loss of transmission of poor retention, loss by transmission and poor retention. When oral communication passes through various level, ठीक है। कभी कभी बेटा क्या होता है, सपोज करो मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ और आप बिल्कुल लास्ट में बैठे हो बेटा, आपको पढ़ा रहा हूँ बेटा मैं यहाँ पर खड़ा होकर, और आप अपनी क्लास के बिल्कुल लास्ट में पहुंचे हो, इसमें क्या बोलते हैं, लॉस ऑफ ट्रांसमिशन और पुअर रिटेंशन। ट्रांसमिशन के दौरान ही बेटा, पहुंचने के दौरान ही आप तक आवाज़ पहुंच ही नहीं रही है, वो बीच में ही बात खत्म होगी बेटा, उसे हम क्या बोलेंगे, loss of transmission. Distract, distract का मतलब बेटा, सॉरी डिस्ट्रस्ट, डिस्ट्रस्ट का मतलब क्या होता है, कभी-कभी हम ना क्या करते हैं बेटा, एक दूसरे की बात पर विश्वास ही नहीं करते हैं, तो ये भी COMMUNICATION का बेटा क्या है, एक बैरियर है। जैसे किसी ने आकर आपको बताया कि पता है आज हमारी क्लास में क्या होगा, हाफ डे हो जाएगा, लेकिन आपको पता ही हमेशा झूठ बोलता है। उसने आकर आपको इन्फॉर्मेशन दे दी कि आज हमारा हाफ डे होगा, उसके बावजूद भी आपको इन्फॉर्मेशन ही नहीं मिली क्योंकि आप उसके ऊपर ट्रस्ट ही नहीं करते हो। इसका मतलब COMMUNICATION हो ही नहीं पाया। भले ही वो आपको बता दे लेकिन आप उसकी बात मान ही नहीं रहे हो, तो COMMUNICATION कहाँ से हुआ बेटा? तो ये भी COMMUNICATION बाधा होता है अगर आप दूसरे पर्सन पर क्या करते हो भाई, डिस्ट्रस्ट। तो डिस्ट्रस्ट की वजह से भी COMMUNICATION पूरा नहीं हो पाता। इसे भी हम क्या बोलते हैं भाई, साइकोलॉजिकल बैरियर। ऑर्गेनाइजेशन बैरियर। तो बेटा इन्हें हम पढ़ेंगे भाई नेक्स्ट क्लास में। तब तक आप अपना घर पर रहना, अपना ध्यान रखना। लगभग आपका कंप्लीट हो चुका है भाई COMMUNICATION, छोटा सा पार्ट है वो हम नेक्स्ट क्लास में आपको करा देंगे और दो क्लास में आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। अपना घर पर रहना, ध्यान रखना और सुरक्षित रहना भाई। जय हिंद, जय भारत।